Hello everyone, welcome back to my channel MPPSC notes. आज इस वीडियो का टॉपिक है Gupta dynasty. हिस्ट्री का एक Gupta dynasty टॉपिक है, वो इस वीडियो में मैं आपको एक्सप्लेन करूंगी। उसका ओरिजिन कहाँ से हुआ था, उसमें कितने Kings थे, किस किंग का कितना टाइम पीरियड था, वो सब मैं आज आपको डिटेल में इस वीडियो में बताऊंगी। सो बिना कोई फर्दर डिले किए let's get into the video. सबसे पहले देख लेते हैं कि Gupta dynasty का ओरिजिन कहाँ से हुआ था। 320 एडी में Gupta empire जो था वो आया था। तब ये स्प्रेड हुआ था एक लार्ज एरिया में, नॉर्दर्न इंडिया के, कुछ सेंट्रल इंडिया में और कुछ पार्ट जो थे इसके सदर्न इंडिया में भी थे। Gupta dynasty के जो फाउंडर थे उनका नाम था श्री गुप्ता। गुप्तास का जो ओरिजिनल होमलैंड है वो कभी तक मालूम नहीं है, बट कुछ लोग ऐसा कहते थे कि ये बंगाल से ओरिजिनेट हुए हैं, बट कुछ स्कॉलर्स ऐसा सोचते थे कि ये प्रयाग से ओरिजिनेट हुए हैं जो कि इलाहाबाद यूपी में है। गुप्तास को ब्राह्मण या तो वैश्यास माना जाता था। अब देख लेते हैं कि Gupta empire में कौन-कौन से किंग थे और उनका क्या-क्या कार्यकाल था। सबसे पहले जो किंग थे वो थे श्रीगुप्त, जो कि इस डायनेस्टी के फाउंडर भी थे। इनका जो राज्यकाल था वो 240 एडी से लेकर 280 एडी तक चला था। इनको महाराजा का टाइटल भी मिला था। इसके बाद इनके जो बेटे घटोत्कच थे वो राजा बने थे। उनका कार्यकाल जो था वो 280 एडी से लेकर 319 एडी तक था। इन्हें भी महाराजा का टाइटल मिला था। इनके बाद आए थे चंद्रगुप्ता, तो जिनका राज्यकाल था 320 एडी से लेकर 335 एडी तक। चंद्रगुप्ता जो थे वो घटोत्कच के बेटे थे। इन्होंने स्ट्रेटेजिकली मगध किंगडम को एक्वायर किया था लिच्छवी प्रिंसेस कुमारा देवी से शादी कर कर। इन्होंने अपनी किंगडम को कॉन्क्वेस्ट कर कर बढ़ा लिया था। इनकी जो टेरिटरी थी वो एक्सटेंड हो चुकी थी गंगा रिवर से लेकर तो प्रयाग तक 312 एडी में। इन्होंने कॉइन्स भी इशू करे थे इनके और इनकी रानी के जॉइंट नेम्स के साथ। इन्हें महाराजा धीरजा का टाइटल भी मिला था, जिसका मतलब होता है ग्रेट किंग ऑफ Kings. इन्होंने बहुत सक्सेसफुली एक छोटी सी रियासत को बहुत बड़ी किंगडम में बदल दिया था। इनको कंसिडर किया गया था first great king Gupta empire का। इनके बाद आए थे समुद्रगुप्ता। इनका जो कार्यकाल था वो 335 एडी से लेकर 380 एडी तक चला था। ये चंद्रगुप्ता और कुमारा देवी के बेटे थे। समुद्रगुप्ता एक मिलिट्री जीनियस थे और उन्होंने सक्सेसफुली बहुत सारी टेरिटरीज को Gupta empire में मिला लिया था। इलाहाबाद इंस्क्रिप्शन में इनकी जो ब्रेवरी है वो डिस्क्राइब की गई है। इन्होंने भी अपना रीजन एक्सटेंड किया था from Himalayas in north to Krishna and Godavari river in south and from Balkaha in the west of Brahmaputra river in the east. ये वैष्णवित हिंदुइज्म के फॉलोवर थे। इन्होंने श्रीलंका के राजा जो कि मगध वर्णा थे उन्हें परमिशन दी थी कि वो मोनेस्ट्री बिल्ड कर सकते हैं बोध गया में।
इन्हें इंडियन नेपोलियन भी बोला गया था by art historian Vincent Smith. इन्होंने अश्वमेधा सेक्रीफाइस भी परफॉर्म किया था, इसलिए इनका जो एक सिक्का है वो इन्हें द रिस्टोरर ऑफ अश्वमेधा भी बोलता है। उन्हें कवि राजा भी बोला गया था सिंस ही कंपोज्ड वर्सेस। इनके बाद आए थे चंद्रगुप्ता टू, जिनका जो कार्यकाल था वो 380 एडी से लेकर 418 एडी तक था। ये समुद्रगुप्ता और उनकी रानी दत्ता देवी के बेटे थे। उन्हें विक्रमादित्य के नाम से जाना जाता था। इन्होंने अपनी किंगडम को बढ़ाने के लिए मैट्रिमोनियल अलायंस का यूज़ किया था। इन्होंने मैट्रिमोनियल अलायंस जो थे वो स्टैब्लिश किए थे with Nagas and Vakatas. He gave his daughter Prabhavati in marriage to Vakataka ruler of Maharashtra Rudrasen two. ये एक ब्रिलियंट कॉन्सिक्यूअर थे। इनके जो दूसरे नाम थे जो कि इनकी कॉइन्स पर मेंशन्ड थे वो थे विक्रमा, देवागुप्त, देवराजा, सिम्हा विक्रमा, विक्रमादित्य सकारी एक्सेट्रा। इनके कोर्ट में इनके नौ नवरत्नास थे। इनके बाद आए थे कुमारा गुप्ता। इनका जो कार्यकाल था वो 413 एडी से लेकर 455 एडी तक था। इन्होंने नालंदा यूनिवर्सिटी को फाउंड किया था और इन्हें शकारादित्य भी बोला जाता था। इसके बाद आए थे स्कंदा गुप्ता, जिनका कार्यकाल 455 एडी से लेकर 467 एडी तक था। ये भी एक वैष्णवेत थे और ये कुमारा गुप्त के बेटे थे। इसके बाद आए थे विष्णु गुप्ता। ये लास्ट नोन रूलर थे Gupta dynasty के। इनका जो कार्यकाल था वो 540 एडी से लेकर 550 एडी तक था। तो ये था मेरा आज का वीडियो। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए and for more videos on MPPSC notes please subscribe my channel. Thank you.